30 जनवरी को महात्मा गंधी की आद में सही दीवस मनाया जाता है पर सारे इंडियन्स को सही दीवस का फिलिंग 23 मार्च को आता है क्योंकि इसी दिन 1931 को भगत सिंग सुक्देव और राजकुरू को फासी के फंदे पलटकाये गया था तुहे रोडियो को खा जाते और बाद में कैडियो को खिलाया जाता था इसी को लेकर भगत सिंग एक भूखरताल रखते हैं सारे अंग्रिजों को लगा कि ये 22 सल का बच्चा 10-20 दिन से ज़ादा भूखरताल नहीं रख पाएगा दस हजार से भी जादा लोग जेल के सामने भगत सिंग के सपोर्ट में जमा हो जाते हैं और रंध में 5 अक्टूबर 1927 को 97 दिन के बाद भूखरताल कतम होती है और भगत सिंग के सारे मांगों को पूरी की जाती है भगत सिंग जैसा करांतिकारी अभी तक भारत में पैदा नहीं हुए है